इन नामों को मैं आपके सामने पढ़ना चाहूँगा। मोहम्मद शौकत 22 साल, सफीर हुसैन 45 साल और शबीर अहमद 32 साल। गुज्जर भाकरवाल समुदाय के ये तीन लोग थे। भारतीय सेना के ऑफिसर Poonch में करीब नौ लोगों को उठा के ले जाती है और फिर एक बहुत ही शॉकिंग वीडियो सामने उभर कर आता है। उस वीडियो के अंदर लोग ज़मीन पर पड़े हुए हैं और उनके कपड़े उतारे जाते हैं और कथित तौर पर भारतीय सेना के अधिकारी उन पर मिर्चें डाल रहे हैं। इनमें से इन तीन लोगों की मौत हो जाती है। आप जानते हैं, इनमें से एक का जो भाई है, वो भारतीय सेना में करीब तीस साल तक एक जवान कार्यरत था। उसने कहा कि गुज्जर भाकरवाल समुदाय के लोग तो हमेशा से ही भारतीय सेना को अपना हीरो समझते थे, उनसे मोहब्बत करते थे। मगर फिर भारतीय सेना के अधिकारी आते हैं, उन्हें उठाकर ले जाते हैं और इस तरह से तीन लोगों को मौत के घाट उतार दिया जाता है। न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आज़ाद हैं तेरे। अब मैं आपको एक और तस्वीर दिखाना चाहता हूँ दोस्तों, ये तस्वीर देखिए। ये बिहार के नवादा की तस्वीर है और इसमें आप देख सकते हैं कि चंदन कुमार को अंतिम संस्कार दिया जा रहा है। यहाँ पर माइक पर भारत माता के जय के नारे लगाए जा रहे हैं। कौन है चंदन कुमार? दोस्तों, पिछले कुछ दिनों में करीब पाँच से छह भारतीय सेना के जवानों को जैश ए मोहम्मद के आतंकवादियों ने मौत के घाट उतार दिया। उन्हें शहादत हासिल हुई। इनमें से एक हैं चंदन कुमार। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उनका गाँव उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि दे रहा है। आज यह सवाल किया जा रहा है कि इस नए कश्मीर में कौन सुरक्षित है? चंदन कुमार को यह जो भावभीनी श्रद्धांजलि दी जा रही है, इससे स्पष्ट है कि चंदन कुमार भी सुरक्षित नहीं थे। और आधा दर्जन सेना के जवानों का पिछले दो या तीन दिन में मारा जाना बतला रहा है कि केंद्र सरकार चाहे जितने भी दावे करे कश्मीर के अंदर शांति को लेकर, वो तमाम दावे पूरी तरह से खोखले हैं। इस पूरे साल में बताया जाता है कि अलग-अलग स्वतंत्र आंकड़ों के मुताबिक हमारे कम से कम 20 जवान, सेना के 20 जवान और ऑफिसर्स मारे गए हैं। याद कीजिएगा दोस्तों, एक आर्मी का कर्नल, एक मेजर और एक डीएसपी मारे जाते हैं।
मगर अगले ही दिन भारतीय जनता पार्टी के मुख्यालय में प्रधानमंत्री NarendraModi का स्वागत समारोह होता है, उनका सम्मान समारोह होता है। पूरा देश शोकाकुल था उन तीन वीरों के मारे जाने को लेकर, मगर प्रधानमंत्री NarendraModi के सम्मान समारोह को मुलतवी नहीं किया गया, स्थगित नहीं किया गया। क्योंकि देखिए, सेना के जवानों के नाम पर वोट हासिल करना होता है तो प्रधानमंत्री सबसे पहले होते हैं। याद है आपको पुलवामा जब हुआ था और उसके बाद बालाकोट हुआ था, तब प्रधानमंत्री NarendraModi ने देश की जनता के सामने आकर कहा था कि क्या आपका पहला वोट, फर्स्ट टाइम वोटर्स का पहला वोट पुलवामा के नाम पर मिल सकता है क्या? उनकी शहादत पर मिल सकता है क्या? मगर जब हमारे सेना के जवान मारे जाते हैं, लगातार मारे जा रहे हैं, और तीन बड़ी बड़ी घटनाएँ हुई हैं पिछले दो या तीन महीनों में, मगर मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, क्या प्रधानमंत्री कोई बयान देते हैं? सहानुभूति के लिए ही सही, एक tweet social media handle X पर अपना बयान तो दे सकते थे, मगर नहीं, प्रधानमंत्री हमेशा खामोश रहते हैं। आज यह सवाल किया जा रहा है कि सेना के जवानों का इस्तेमाल आप वोटों के लिए तो करते हैं, मगर जब इस तरह से उनके घरों में शव पहुंचते हैं, जैसा कि चंदन कुमार के सिलसिले में हम देख रहे हैं, तब आप पूरी तरह से खामोश रहते हैं। और मुझे इस बात पर अचरज नहीं होगा कि स्थानीय तौर पर भारतीय जनता पार्टी के नेता पहुंच गए होंगे और उसे भुनाने की कोशिश कर रहे होंगे, क्योंकि देखिए, इनकी जो मशीनरी है वो बहुत जबरदस्त है, इनकी चुनावी मशीनरी का जवाब नहीं, इनके प्रचार तंत्र का भी जवाब नहीं। बहरहाल, जिस तरह से गुज्जर बक्करवाल समुदाय के ये तीन लोग, यानी कि मोहम्मद शौकत, सफीर हुसैन और शबीर अहमद मारे गए हैं, वो अपने आप में बहुत शॉकिंग है। भारतीय सेना इस पर कार्रवाई कर रही है, जम्मू Kashmir प्रशासन इस पर कार्रवाई कर रहा है और ये भारत के लिए निहायत ही शर्मनाक मंजर है। मैं आपको बतलाना चाहूंगा भारतीय सेना ने इस पर क्या कहा है, पढ़ के सुनाना चाहता हूं। Reports have been received regarding three civilian deaths in the area. The matter is under investigation. Indian Army stands committed to extending full support and cooperation in the conduct of investigations. भारतीय सेना का ये बयान है और इसमें वो लोग कह रहे हैं कि इसको लेकर जो जांच होगी हम अपना पूरा समर्थन देंगे। और ये घटना अपने आप में बहुत शॉकिंग है। इसी को लेकर जम्मू Kashmir प्रशासन का भी बयान सामने आया है। The death of three civilians was reported yesterday in Bufflais of Poonch district. The medical legal formalities was conducted and legal action in this matter has been initiated by the appropriate authority. Government has announced compensation for each of the deceased.
Further, government has also announced compassionate appointments to the next of kin of each deceased. यानी कि जो लोग मारे गए हैं हम उन्हें मुआवजा देंगे और जो लोग मारे गए हैं उनके जो रिश्तेदार हैं उन्हें नौकरी भी दी जाएगी, ऐसा जम्मू Kashmir प्रशासन कह रहा है। मगर मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, आखिर इस कदर बर्बरता क्यों हुई? यह बयान देखिए दोस्तों जो इंडियन एक्सप्रेस में आया है। Civilian tortured in Poonch speaks, I am in video, they rubbed chili powder on our wounds. इसका हिंदी में अनुवाद है कि इन्होंने मिर्चों का इस्तेमाल किया उनके जख्मों पर रगड़ने के लिए। इस तरह से टॉर्चर किया जा रहा था। सबसे बड़ी बात, एक राज्य तभी शांतिपूर्ण और सुरक्षित रह सकता है जब सुरक्षा एजेंसीज और आम जनता के बीच में एक सकारात्मक रिश्ता हो। आम जनता को असुरक्षित रहकर, उनमें असंतोष बनाए रखकर एक राज्य कभी भी सुरक्षित नहीं रह सकता। 370 हटाए जाने के बाद यह सरकार लगातार दावा करती रही कि हमने आतंकवाद को जड़ से खत्म कर दिया। याद कीजिए, कुछ ही महीनों पहले की बात है जब कश्मीरी पंडितों को एक बार फिर पलायन करना पड़ा था, क्योंकि आतंकवादी Kashmir के कई स्कूलों में कश्मीरी पंडितों और हिंदुओं को निशाने पर ले रहे थे। मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, क्या ऐसे में दावा किया जा सकता है कि वहां जो माइनॉरिटीज हैं यानी हिंदू वो सुरक्षित हैं? गुज्जर भाकरवाल समुदाय के लोग भी सुरक्षित नहीं हैं? कोई या तो सुरक्षा एजेंसीज के निशाने पर आ रहा है या आतंकवादियों के निशाने पर आ रहा है। और हमारे खुद सुरक्षा एजेंसीज के चाहे जवान हो, ऑफिसर्स हो, सेना के जो हमारे ऑफिसर्स हैं, जवान हैं, वो भी सुरक्षित नहीं है। और जवाबदेही किसकी बताइए? उमर अब्दुल्ला की जवाबदेही है, महबूबा मुफ्ती की जवाबदेही है, क्योंकि उनको तो आप घर में बंद कर देते हैं। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, इतनी बड़ी घटना और जवाबदेही किसकी? यह तो तय होना चाहिए ना। हाल ही में धारा 370 को लेकर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, जिसमें मोदी सरकार के फैसले को सही ठहराया गया था। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, ये सब बातें हो रही हैं, मगर क्या कोई आम कश्मीरी की बात कर रहा है? क्योंकि अगर आम कश्मीरी सुरक्षित रहेगा तभी तो हमारी सेना के जवान जो तमाम जगहों पर गश्त लगा रहे हैं, जिनकी जिम्मेदारी है Kashmir में सुरक्षा को लेकर, हिफाजत को लेकर, वो भी तो सुरक्षित रहेंगे ना। मगर जब आम इंसान में इस तरह का संतोष पैदा किया जाएगा, इस तरह की असुरक्षा, इस तरह की इनसिक्योरिटी पैदा की जाएगी, तो हालात कैसे बेहतर होंगे बताइए? मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, एक शब्द है हीलिंग टच।
ये किसी और फैक्ट्री से नहीं आया है, ये भारतीय जनता पार्टी की अपनी सोच से सामने आया है। जब अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री हुआ करते थे और उन्हीं के हीलिंग टच यानी एक सुकून वाला जो संपर्क था आम कश्मीरी के साथ, उसी का परिणाम था कि अगले 10 साल तक यानी 2002 से करीब 2011, 12, 13, 14 तक Kashmir में हालात सामान्य थे, काफी हद तक सामान्य थे। मैं समझ सकता हूं कि Kashmir में हालात को पूर्णतः सामान्य कभी नहीं कहा जा सकता, मगर हालात बेहतर थे। अब एक घटना होता है और पूरे इलाके के इंटरनेट को गायब कर दिया जाता है। गुज्जर भाकरवाल समुदाय के उन तीन लोगों को मौत की घाट उतार दिया गया। उसके बाद पूरी जगह का इंटरनेट साफ है। धारा 370 हटाए जाने के बाद आप ये ना भूलें कि किस तरह से पूरी घाटी में, पूरे Kashmir से इंटरनेट गायब हो गया था। अभी कुछ ही दिनों पहले लखनऊ का एक वीडियो सामने उभर कर आया था, वो वीडियो मैं आपको नहीं दिखा सकता। आम कश्मीरी जो मेहनत से अपनी रोजी रोटी कमा रहा है, उस पर उत्तर प्रदेश पुलिस जो है वो डंडे भांज रही थी। आम कश्मीरी जो अपनी मेहनत से नौकरी कर रहा है, आप उस पर हिंसा का इस्तेमाल कर रहे हैं। आम कश्मीरी और रेस्ट ऑफ इंडिया के जो भारतीय हैं, उनका जो रिश्ता है वो बहुत पेचीदा है। अंग्रेजी में एक शब्द है, handling it with kids gloves, यानी कि बहुत ही सलीके से, बहुत ही संवेदनशील तरीके से इस रिश्ते को संजोए जाने की जरूरत है। हम ये नहीं कह सकते कि Kashmir हमारा अभिन्न अंग है मगर आम कश्मीरी को हम त्याग दें, ऐसा नहीं हो सकता। दोनों में तालमेल बिठाना पड़ेगा, तभी सही मायनों में Kashmir हमारा अभिन्न अंग है। मगर अगर हम बाकी भारत में आम कश्मीरी को गाली देते रहें, उसे टारगेट करते रहें, मगर यह दावा करें साहब कि Kashmir हमारा अभिन्न अंग है, तो यह बात कतई हजम नहीं होगी। आज मोदी सरकार की जवाबदेही तय की जानी चाहिए कि ना आम इंसान सुरक्षित दिखाई दे रहा है और ना हमारे सेना के जवान, ना हमारी सुरक्षा एजेंसीज जो वहां काम कर रहे हैं। सबकी जिंदगी में जबरदस्त टेंशन है, जबरदस्त तनाव है और इस तनाव के रहते हम तरक्की नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपका दिमाग ही असुरक्षित है तो आप तरक्की कैसे करेंगे बताइए। अगर आपके दिमाग में ही हमेशा डर है, अगर आपके दिमाग में खौफ है कि मेरे मां बाप को कुछ ना हो जाए, मेरे बच्चों को कुछ ना हो जाए या मेरी पत्नी को कुछ ना हो जाए, तो इस असुरक्षा के चलते तरक्की कैसे होगी? और ये जो असुरक्षा का भाव है सिर्फ आम कश्मीरी में नहीं है।
बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश से जो लोग वहाँ पर आकर तैनात हैं, चाहे वहाँ का मजदूर हो, चाहे सेना का जवान हो, चाहे सुरक्षा एजेंसी से जुड़े लोग हों, चाहे पैरामिलिट्री फोर्सेस से जुड़े लोग हों, उनके जो परिवार के लोग हैं वो हमेशा इसी बात को लेकर उनके मन में डर होता है कि कुछ हो ना जाए। उनके घर में जैसे ही फोन बजता है तो सबसे पहली चीज उनके जहन में यही आती है कि कोई बुरी खबर तो नहीं आ गई। इस तरह की अनिश्चितता, इस तरह की असुरक्षा न सिर्फ आम कश्मीरी में है, बल्कि वहाँ तैनात सुरक्षा कर्मियों में, सेना के जवानों में भी है। इसे खत्म करना पड़ेगा। और यह खत्म कैसे होगा? यह खत्म तब होगा जब हम सही मायनों में कश्मीरियों से संवाद कायम करेंगे, जब उन्हें हम बराबर समझेंगे, जब उनके प्रति हमारा रवैया बाकी भारतीयों की तरह होगा। उनमें कॉन्फिडेंस पैदा करने की जरूरत है। गुज्जर भाकरवाल समुदाय के जिन तीन लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया है, इस घटनाक्रम के बाद शांति को एक जबरदस्त आघात लगा है। मैं उम्मीद करता हूँ कि सेना इसे पूरी ज़िम्मेदारी के साथ संबोधित करेगी और दूध का दूध और पानी का पानी होगा और गुनाहगारों को सजा मिलेगी ताकि आम कश्मीरी में विश्वास पैदा हो सके। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।